Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसी दो बड़ी कंपनियों के बारे में जिस कंपनी का जब मार्केट मंडे को ओपन होता है तब इस शेयर में आपको भयंकर तेज़ी देखने को मिल सकती है, ऐसा मेरा मानना है। और मार्केट रिलेटेड जो न्यूज़ आई है उसके थ्रू तो आपको लगेगा ही कि इस शेयर में आपको एक नॉर्मल नॉर्मल जो ट्रेंड होता है उसमें भी आपको एक अच्छा सा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अगर आप इस शेयर को स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी होल्ड करना चाहते हो तो भी एक आप, आप अच्छा सा मौका या फिर एक अच्छा सा प्रॉफिट कमा के निकल सकते हो। सो वीडियो चालू करने से पहले मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आप इस चैनल से नए जुड़े हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि क्या हम आपके लिए हर दिन एक अच्छी से अच्छी कंपनी का शेयर एनालिसिस ला सके। उसके साथ साथ में मार्केट रिलेटेड कोई भी अपडेटेड न्यूज़ होगी तो हम वो आपको ज़रूर बताएंगे। So let's begin. सो सबसे पहले जो न्यूज़ है वो ये है कि LPG gas price hikes by fifty rupees per cylinder in Delhi to cost rupees seven sixty nine from tomorrow. मतलब क्या, जो पर सिलेंडर का जो प्राइस था वो फिफ्टी रुपीज़ बढ़कर हो चुका है सेवन सिक्सटी नाइन रुपीज़। तो उसके कारण क्या होगा, जो भी एलपीजी रिलेटेड कंपनी होगी दिल्ली में उसको ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो और दूसरी न्यूज़ क्या है, PM Modi dedicates to nation Bharat petrochemicals complex in Kerala. तो मतलब क्या, पीएम मोदी केरला में जब अभी पहुँचे हैं तो उसके कारण पेट्रोकेमिकल बिजनेस के अंदर उनने कुछ नया अनाउंस किया है, तो उसके थ्रू जो ये कंपनी है उसमें आपको अच्छा सा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहली जो कंपनी है जो मोस्टली एंगेज या फिर मोस्टली टारगेटेड है वो है हिंदुस्तान पेट्रोकेमिकल कॉरपोरेशन लिमिटेड। तो उसका जो सेक्टर का जो पी है वो है twenty three point sixty eight और शेयर का पी रेशियो कितना है सिर्फ twelve point nine three ninety three. Sector का पी बी है टू पॉइंट थर्टी वन और शेयर का पी बी रेशियो है मात्र one point one. Sector dividend yield है one point zero six percentage और शेयर का डिविडेंड यील्ड कितना है four point thirty five percentage. Although ये मिड कैप स्टॉक है जिसका जो मार्केट कैप है वो है thirty three eight one zero crore rupees का। ऑल्दो अगर हम सेक्टर से कंपेयर करते हैं तो सेक्टर का जो आपको जो शेयर का जो प्राइस है वो काफ़ी अच्छा और लॉन्ग टर्म के लिए आपको एक अच्छा सा रिटर्न भी दे सकता है। कंपनी के अगर हम फाइनेंशियल ट्रेंड के ऊपर नज़र डालते हैं तो कंपनी की जो है वो हर साल एक अच्छे खासे तरीके से कंपनी अच्छा सा मोमेंटम के हिसाब से रेवेन्यू और प्रॉफिट भी कंपनी कमा रही है। टू थाउजेंड नाइनटीन की अगर रेवेन्यू की बात करें तो कंपनी का रेवेन्यू था two point seventy seven lakh crore rupees, twenty twenty में हो चुका था two point seven lakh crore rupees. Profit की बात करें तो टू थाउजेंड नाइनटीन में वो था zero point zero six lakh crore rupees और ट्वेंटी ट्वेंटी में हो चुका है zero point zero two lakh crore rupees. ये शेयर मार्केट में ऑलमोस्ट two twenty three point eighty five के आसपास ट्रेड हो रहा था फ्राइडे क्लोजिंग के हिसाब से। अगर मैं बात करूँ तो Hindustan petrochemical corporation limited company, इसका जो फाइव ईयर का जो हाई है वो है फोर नाइन्टी टू। ऑलमोस्ट आपको ये share hundred, hundred rupees sorry hundred percent discounted price पे आपको अभी भी अवेलेबल मिल रहा है। अगर आप इस शेयर में आप इन्वेस्टमेंट करते हो टू फिफ्टीन या फिर मार्केट ओपन होते हुए भी आप लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करते हो तो एक आपको एक अच्छा सा मोमेंटम या फिर एक अच्छा सा प्रॉफिट आप इस कंपनी में ज़रूर कमा सकते हो।
और जो दूसरी कंपनी है जो टोटली एंगेज या फिर टोटली जो टारगेटेड है वो है BPCL, that is Bharat petrochemical sorry Bharat petroleum corporation limited company है, जिसका जो सेक्टर का पी है वो है 23.68 और इस शेयर का पी रेशियो है 26.91। ऑल्सो अगर सेक्टर की बात करें तो सेक्टर का जो पीबी है वो है 2.31 और शेयर का पीबी रेशियो कितना है 2.13। डिविडेंड यील्ड इसका काफ़ी अच्छा, that is 3.94% और सेक्टर का डिविडेंड यील्ड कितना है सिर्फ 1.06 परसेंटेज। ऑल दो ये एक लार्ज कैप कंपनी है जिसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो है 88,882 करोड़ रुपीज़ का और स्टॉक रैंकिंग इसकी 46 पे। अगर इसके फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में भी अगर हम बात करते हैं तो कंपनी के जो फाइनेंशियल ट्रेंड वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे मुझे। दैट इज़ 2017 से लेकर 20 तक कंपनी ने अच्छा सा रेवेन्यू प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट किया है। 2020 में कंपनी का जो बिजनेस है वो क्यों गिरा आपको जैसे आपको पता ही है रीज़न क्या है। 2019 में जब कंपनी का रेवेन्यू था 3.01 लाख करोड़ रुपीज़, 2020 में गिरकर हो चुका था 2.87 लाख करोड़ रुपीज़। 19 में प्रॉफिट था 0.0 लाख सेवन लाख करोड़ रुपीज़ और 2020 में हो चुका था 0.03 लाख करोड़ रुपीज़। शेयर मार्केट में करंटली 418.1 रुपीज़ के आसपास ट्रेड हो रहा था फ्राइडे क्लोजिंग के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो, और इसका फाइव ईयर का जो हाई है वो है 551.51 रुपीज़ के आसपास। अभी भी यह शेयर आपको almost one thirty rupees discounted price पे आपको अवेलेबल मिल रहा है। अगर आप इस शेयर में इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको एक अच्छा सा रिजल्ट या फिर एक लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप चाहो तो आप इस शेयर को होल्ड कर सकते हो अपने पोर्टफोलियो के अंदर। ऑल्दो जो इन्वेस्टमेंट का जो डिसीजन होगा वो तो पूरा आपके ऊपर होगा कि आपको इस कंपनी में निवेश करना है या नहीं करना है। सो होप करता हूँ कि आपको कंपनी रिलेटेड मार्केट में अभी जो भी करंट न्यूज़ आई थी वो आपको अच्छे से समझ गई हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगर आपको इस वीडियो रिलेटेड या फिर कोई इस न्यूज़ रिलेटेड कोई डाउट या कोई क्वेश्चन भी हो तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ताकि हम उसका क्लैरिफिकेशन आपको ज़रूर दे सकें। So thank you.